सिलाई मशीन आप दो तरहां से चला सकते हैं बिजली से चला सकते हैं और डबल अ बैटरी से भी चला सकते हैं बिजली से चलाने के लिए अडाप्टर का उप्योग करें जो की मशीन के साथ दिया गया है अडाप्टर को टू पिंस सॉकेट में लगाएं और दूसरा छोर मशीन में दिये गए स्थान पर लगाएं मशीन को foot paddle के द्वारा भी चला सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि foot paddle का एक छोर दिये गए जगा पर लगाएं और दूसरे छोर को दबाने से मशीन शुरू हो जाती है अब हम आपको मशीन के विभिन अंग और उनकी उपयोगिता के बारे में जानकारी देंगे निचला पहला बटन स्पीड को कंट्रोल करने के लिए है बीच वाले बटन के साहियोग से आप मशीन को on या off कर सकते हैं और उपर वाले बटन का उपयोग रोश्नी के लिए कर सकते हैं जिससे की आप आसानी से कम रोश्नी के स्थान पर भी बिना रुकावट काम कर सकते हैं सिलाई मशीन में ही धागा कट करने की सुविदा दी गई है आगे के इस अंग को फैब्रिक होल्डर कहा जाता है जो की कपड़े को आगे सरकाने में मदद करता है अब हम आपको धागा पिरोने के विभिन अंगों के बारे में बताते हैं पहला स्प्रिंग बॉबिन होल्डर दूसरा तार का लूप तीसरा टेंशन स्प्रिंग चोथा तार का लूप पांचवा टेक अप लिवर छटा तार का लूप और उसके बाद नीडल क्लाम्प और आखिर में सुई अगला अंग है बॉबिन वाइंडर अब हम उसकी जानकारी देते हैं अगर बॉबिन का धागा खतम हो जाता है तो इस अंग के द्वारा बॉबिन में धागा भरा जाता है आईए मशीन में धागा पिरोने की प्रक्रिया देखते हैं पहले स्प्रिंग बॉबिन होल्डर में लगाए गए तरीके से रखें याने की पहले स्प्रिंग गुजरते वक्त आपको धागा टेंशन स्प्रिंग के उपर की दो प्लेट के बीच से ले जाना है, यानि की टेंशन स्प्रिंग को लपेटना नहीं है या वाइनिंग नहीं करनी है, उसके बाद अगले तार के लूप में पिरोएं, आगे बढ़ते हुए टेक अप लिवर से धागा पिरोएं, ध्यान रखें, दिखाए गई प्रक्रिया को अराम से करें, अब हम आगे बढ़ेंगे, टेक अप लिवर के बाद दिखाए गए अगले तार के लूप से धागा पिरोएं, अब नीडल क्लाम के छेद से धागे को नीडल के छेद में डालना है, तो अब आ दिखें, और उसे दिये गए तरीके से बॉबिन कमपार्टमेंट में रखें, ध्यान रखें, बॉबिन से आने वाले धागे को मशीन की बॉडी में दिये गए खाचे से बाहर निकालना है, धागा खीच कर देखें कि आपकी बॉबिन क्लॉकवाइस, अत्वा घड़ी की द तरीके से लगी है, और अब हम महत्वपूंड क्रिया की ओर बढ़ेंगे, जो की है बॉबिन का धागा नीडल के धागे के साथ उपर लाना है, ध्यान दें और दिखाई गई प्रक्रिया को आप पहले ध्यान से देखें और उसके बाद ही उसे करें, अब आप समझ लें कि ह हमने यह काला धागा नीडल के लिए इस्तमाल किया है, और सफेद धागा बॉबिन के लिए, अब आपको विडियो में दिखाए गई तरीके से काले धागे के छोर को अपने हाथ में पकड़ना है, और दूसरे हाथ से हैंड वील धीरे-धीरे अपनी तरफ घुमानी है, एक सिर्फ एक बार जानी चाहिए, जैसे कि आप विडियो में देख पा रहे हैं, जैसे जैसे नीडल नीचे नीचे जाए, वैसे ही आपको हैंड वील घुमाते रहना है, जब नीडल अपनी पुरानी जगा, मतलब जहां से वो नीचे गई थी, उस जगा वापस आजाए, तब आप हैंड वील घुमाना बंद कर दें, दूसरे हाथ में जो काला धागा पकड़ के रखा था, उसे आप उपर की ओर कर लें, जैसा कि वीडियो में दिखाया गया है, जैसे ही आप उसे उपर की ओर करेंगे, वैसे ही नीचे से सफेद धागा उपर आएगा, हम फिर से यह बता रहे हैं कि आपने हैंड वील अपनी तरफ घुमाया था, और अब आप दोनो धागों को बाहर निकालें और पेडर फुट के बीच से पीछे की तरफ ले जाएं, उसके बाद जरूरत के अनुसार धागा खीच लें और दिखाये गए तरीके से उसे काट लें, और अब आपकी मशीन सिलाई करने के लिए तयार है और अब आप अपने कपड़े को सिलाई के लिए आगे से पीछे की ओर रख सकते हैं, कपडा रखने के बाद आप टेक अप लिवर को नीचे कर दें, जोकी पेडर फुट से कपड़े को पकड़ लेगा, और अब आप आप अन का बटन दबाकर मशीन को शुरू कर सकते हैं और आप अपनी मशीन फुट पेडल की साहता से भी शुरू कर सकते हैं ध्यान रखें सिलाई करते समय आपको अपने कपड़े को धीरे से आगे की ओर खीचते रहना है अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका कपड़ा और धागा अटक सकता है और आपकी मशीन जाम हो सकती है अगर कपड़ों पे सिलाई नहीं आती है तो उसके दो कारण हो सकते हैं पहला नीडल का इशू और दूसरा गियर का टाइमिंग मिसमैच अगर आपकी नीडल सही तरीके से नहीं लगी है तो आपके कपड़े पर सिलाई नहीं आ सकती ध्यान रखें और नीडल को सही तरीके से लगाएं अगर आप सिलाई मशीन को बिना कपड़े के चलाते रहेंगे तो आपकी सिलाई मशीन जाम हो सकती है तो ध्यान रखें कभी भी मशीन को एमटी या बिना कपड़े के ना चलाएं झाल झाल